बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ dhaba style Fish की रेसिपी शेयर करूंगी। यहाँ मैंने Fish के अंदर टू टेबलस्पून लहसुन अदरक शामिल किया है। ये मैंने रहू Fish ली है, कांटा निकाल लिया है और इसको मैंने नमक और हल्दी के साथ धो लिया था। एक चम्मच भर के dahi शामिल कर रही हूँ। Dahi के बाद अब मैं शामिल कर रही हूँ काली मिर्चों का पाउडर वन टीस्पून भर के। एक किलो boneless Fish में half teaspoon नमक। अब मैं शामिल कर रही हूँ इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून भर के। लाल मिर्च के बाद अब मैं dhania powder शामिल कर रही हूँ वन टीस्पून। और अब मैं शामिल कर रही हूँ इसके अंदर एक चम्मच बड़ा बेसन का। और अब मैं शामिल कर रही हूँ Fish में एक अदद अंडा, जिससे बहुत अच्छी सी बाइंडिंग होगी। सबसे लास्ट में मैं cornflour शामिल कर रही हूँ, तो तकरीबन दो टेबलस्पून भर के cornflour इसके अंदर शामिल कर दिया मैंने। अब मैं ओवरनाइट के लिए रख दूंगी इसको फ्रिज में कवर करके। मीडियम सा ऑयल गरम किया है, उसके अंदर मैं Fish के पीसेस को शामिल कर रही हूँ एक एक करके, और इसको मीडियम आंच पे हमने फ्राई करना है। तकरीबन चार से पाँच मिनट में Fish बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगी। इसको हमने क्रिस्पी फ्राई करना है जब तक दोनों साइड से golden नहीं हो जाती। Fish दोनों साइडों से बहुत अच्छी सी क्रिस्पी फ्राई हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। Fish की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।